देखिए क्वेश्चन क्या है, among A B C and D, B is heavier than A. B जो है वो हेवियर है ए से, and C but C taller than, यहां हेवियर की बात कर रहे हैं या टॉलर की बात कर रहे हैं, यानी वेट और हाइट की बात कर रहे हैं, तो हमेशा क्वेश्चन को देख लो पूछा क्या है, क्योंकि कई बार या तो वेट पूछते हैं, कई बार हाइट पूछते हैं, ऐसा ना हो कि हम दोनों में उलझ जाएं। तो पूछा who is the heaviest, है ना, तो इसका मतलब हमें heaviest पे वर्क करना है, टॉलर को छोड़ दो। B is tall ये भी छोड़ दो, A is shortest ये भी छोड़ दो, C is not heavy as A, मतलब ये हुआ कि C जो है C is not heavy as A, तो यहां पर बोल सकते हो A जो है वो हैवी है किससे, C से। D is heavier than B, D जो है वो हेवियर है किससे, B से, D is heavier than B, ठीक है, बट शॉर्टर देन, तो शॉर्टर की कोई जरूरत नहीं। तो अब आपसे पूछा कि कौन हेवियर होगा, तो अगर मैं देखूं तो B से हेवियर D है, तो इसका आंसर होना चाहिए D, यानी टॉलर पे अगर आप ध्यान नहीं देंगे तो भी ये क्वेश्चन आप इजीली सॉल्व कर सकते हैं।